Hello friends, welcome to our new video of Indian Oil Corporation. Friends, IOC की अगर हम बात करेंगे तो पिछले कुछ समय पहले यानी कुछ मंथ्स पहले हमने इस पर्टिकुलर शेयर को जो है अराउंड 80 रुपीज़ के आसपास जो है कवर करना स्टार्ट किया था। वैसे हम इस शेयर को 68 रुपीज़ पे जब से था तब से कवर कर रहे थे, अपडेट्स दे रहे थे, बट जो रैली है वो नियर बाय 76 टू 80 रुपीज़ के बाद स्टार्ट हुई थी और काफ़ी अच्छी रैली शेयर ने दिखा के 196.80 का हाई बनाया था लास्ट ईयर। बट उसके बाद जब से 196.80 की प्राइस टच हुई उसके बाद शेयर में कंटिन्यूसली हमें गिरावट देखने को मिली। गिरावट इसलिए देखने को मिली थी फ्रेंड्स क्योंकि रेड सी में काफ़ी ज़्यादा एस्केलेशंस बढ़ रहे थे और क्रूड ऑयल की प्राइसेस जो है फिर से बढ़ना स्टार्ट हो चुकी थी। Because Russia से हमने काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है पर्टिकुलरली इंडिया में काफ़ी बड़ी मात्रा में ऑयल जो है क्रूड ऑयल इंपोर्ट किया गया, बट अभी रशिया ने जो है उनका जो प्रोडक्शन है उसकी कैपेसिटी को थोड़ा रिड्यूस कर दिया, जिसके चलते जो है यहाँ पे इंपोर्ट के जो प्रॉब्लम्स है वो बढ़े और डिमांड जो है हाई होने की वजह से डेफिनेटली क्रूड ऑयल की प्राइजेस बढ़ी। अभी नियर बाय 90 रुपीज़ के आसपास क्रूड ऑयल की प्राइजेस है और ये बढ़ के 100 रुपीज़ तक भी जा सकती है आने वाले क्वार्टर में। तो क्यों ये जा सकती है और क्यों शेयर में उसके बाद हमें कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिल रही थी? Because friends middle east में काफ़ी ज़्यादा जो है टेंशन है, रेड सी में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स में। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो बार-बार जो है पायरेट्स की तरफ से जो क्रूड ऑयल इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स के जो शिप्स होते हैं उन पे कंटिन्यूसली जो है अटैक्स हो रहे हैं because of multiple conflicts issue in Middle East. तो उसी को ये जो है बड़े अपडेट के साथ जो है मार्केट में आज एक न्यूज़ आया है जहाँ पे ईरान ने जो है इजराइल पे फिर से अटैक कर दिया है और ये जो ईरान की तरफ से अटैक इजराइल पे हुआ है ये एम्बेसी अटैक जो इजराइल ने किया था उसके रिटेलिएशन में जो है यहाँ पे है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 300 ड्रोन मिसाइल जो है अटैक की गई है इजराइल की तरफ से, बट इजराइल की तरफ से ये कहा गया है कि ऑलमोस्ट 99% मिसाइल जो है उन्होंने हवा में ही मार गिराई है। बट इसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा जो है इन्वेस्टर्स के मन में इम्पैक्ट हो सकता है because ये संडे को यानी आज ही हुआ है और इसका मार्केट में भी काफ़ी बड़ी मात्रा में इम्पैक्ट हो सकता है। पर्टिकुलरली हम ओ एम सीज की बात करेंगे तो यहाँ पे वही सारी डिटेल्स दी गई है जो मैंने अभी बताई। One of the biggest impact on tension in the Middle East could be on crude oil prices. Last week, oil prices neared a 6-month high on concern that Iran, the third largest OPEC producer, might retaliate for the suspected Israeli warplane attack on Iran's embassy in Damascus after the fear came true on the weekend. यानी वीकेंड में अभी फियर जो है वो ट्रू हुआ और analyst fear that the crude oil prices which had settled near by 90 rupees a barrel mark on Friday could cross 100 rupees level in next few days. तो कुछ फ्यू डेज में ये प्राइजेस तक जा सकते हैं अगर यहाँ पे इसराइल अभी ईरान के अटैक का कुछ रिस्पॉन्स देता है तो। बट जहाँ तक ईरान की बात कही जाए, उन्होंने बोला है कि ये रिटेलिएशन में जो एम्बेसी पे अटैक हुआ था उसके रिटर्न में जो है इन्होंने क्रॉस फायर किया और इसके बाद जो है किसी भी तरीके का फायर उनकी तरफ से या किसी भी तरीके का अटैक उनकी तरफ से नहीं होगा। बट यहाँ पे डेफिनेटली हिस्ट्री अगर हम देखेंगे तो इसराइल जो है चुप बैठने वालों में से नहीं है। यहाँ पे इसराइल की तरफ से अगर किसी भी तरीके की एक्शन ईरान की तरफ होती है तो डेफिनेटली हमें ओएमसी शेयर्स में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। यही इस पर्टिकुलर न्यूज़ में बोला गया है और सेम चीज़ अलग-अलग एनालिस्ट की तरफ से, न्यूज़ चैनल्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है कि oil on boil as Iran launches attack on Israel, what would be the impact on petrol prices. तो यही सारी तरफ जो है फ्रेंड्स अपडेट्स है। यहाँ पे बोला जा रहा है किस तरीके से प्राइजेस बढ़ी है, इसका किस तरीके से इम्पैक्ट हो सकता है। इंडिया की अगर हम बात करेंगे तो ऑलमोस्ट 85% हम जो है एनर्जी के लिए बाहरी देशों से, पर्टिकुलरली मिडल ईस्ट से जो है डिपेंडेंट है। तो हमारे लिए ये काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्टफुल हो सकता है अगर यहाँ पे ईरान और इसराइल की जो है एस्केलेशन और बढ़ती है तो। आपको ऑलरेडी पता है कि इसराइल और हमास का जो है वॉर ऑलरेडी चल रहा है और उसी बीच यहाँ पे इसराइल ने उनका फ्रंट खोल दिया, जिसके चलते यहाँ पे मिडल ईस्ट में और ज़्यादा टेंशन बढ़ सकती है। सो, यहाँ पे friends apart from OMC stocks दूसरे स्टॉक्स पे भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है, जिनमें अदानी पोर्ट्स बोला जा रहा है इस रिपोर्ट में, और कुछ IT firms भी है, कुछ फार्मास्यूटिकल कंपनीज भी है, ये यहाँ पे आप पढ़ सकते हो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में। तो यहाँ पे ओवरऑल अगर देखेंगे तो ऐसी कंपनीज कवर की गई है जिनका इसराइल में काफ़ी अच्छी परसेंटेजेस में, एक डिसेंट परसेंटेजेस में जो है इन्वॉल्वमेंट है या प्रेजेंस है, और उसी को यहाँ पे इस रिपोर्ट में कवर किया गया है। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स आईओसी के बारे में। Thank you for watching this video.